क्या आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है? आई होप आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही होगी। तो अचानक ऐसे ऑनलाइन आने का जो रीज़न है मैं आपको बता दूं कि NIOS जो इशू है, NIOS के स्टूडेंट्स की जो इनएलिजिबिलिटी हो गई है, उन लोगों को बेचारों को डिसक्वालीफाई कर दिया गया है NIOS के कैंडिडेट्स को। प्लीज़ बीच में एक जना कमेंट कर दे कि आवाज़ आ रही है आप लोगों को, ठीक है? कोई भी एक कमेंट कर सकता है। तो मैं अपनी बात शुरू करता हूँ। NIOS के कैंडिडेट्स को जब 2012 से अलाउ होते थे, 2012 से उनको अलाउ किया हुआ था कि आप लोग दे सकते हैं मेडिकल एंट्रेंस में सब। अचानक इस साल जब बैन किया गया तो आपको पता होगा हम लोगों ने कोशिश करी थी कि ये स्टूडेंट्स को वापस से आ, किसी तरह से एलिजिबल करवा दिया जाए, लेकिन प्रॉब्लम ये हो गई कि हम लोगों ने एफर्ट किया, मैं खुद दिल्ली गया, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से बात हुई, प्रकाश जावड़ेकर जी से बात हुई, सारी बातें हुई। एचआरडी मिनिस्ट्री ने एमसीआई के साथ मिलके एक पूरा डिस्कशन भी किया। जिस दिन मैं दिल्ली में था उस दिन मीटिंग भी हुई और ये फैसला किया गया कि NIOS के स्टूडेंट्स को इनएलिजिबल कर, मतलब एलिजिबल कर दिया जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि उसके बाद पता नहीं ऐसा क्या हुआ, आप लोग भी सोच रहे होंगे कि मैंने भी खुद ट्वीट किया था, पोस्ट किया था कि सब कुछ ठीक है और ये लोग एलिजिबल हैं और ये लोग इस साल एग्ज़ाम देंगे, फिर ऐसा क्या हो गया अचानक कि इनको इनएलिजिबल कर दिया गया। तो मैं आपको बताता हूँ इसके पीछे हुआ क्या है। हुआ यह है कि ये मैटर डिस्कस हुआ था, आपको पता है, आप लोग को सुन के बहुत दुख होगा और बुरा लगेगा कि ego issue, ego issues between two secretaries, two officers या टू मिनिस्ट्रीज आप कह सकते हैं, या दो ब्यूरोक्रेट्स, जो भी आप कहें, I am not sure actually किन किन के बीच में ईगो इशू है, की वजह से इन बच्चों की बलि चढ़ाई जा रही है, इन NIOS के बच्चों की। ऐसा क्या ईगो इशू आ गया ये भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। ईगो इशू ये था कि उस मीटिंग में फैसला हो गया, उसके बाद ये जो डिसीजन था, ये डिसीजन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में पेंडिंग पड़ा हुआ है और इसकी वजह से जो नीट का नोटिफिकेशन निकला उसमें NIOS को अलाउ करना चाहिए था, पर क्योंकि वो डिसीजन बीच में अटका दिया गया मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में पेंडिंग, इसलिए वो NIOS एक दो दिन तो सीबीएसई ने डिले किया, आपको पता है नोटिफिकेशन डिले हुआ, पर उसके बाद फिर वो वहीं अटक गया और सीबीएसई ने नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया। मैं आपको अपनी बात के फेवर में सबूत देता हूँ। National Institute of Open School NIOS जो है, उसने, आपको सुन के बड़ा अजीब लगेगा, हमारे देश में स्थिति ऐसी है, उसने ये लेटर लिखा है मेरे पास, ये letter Supreme Court of India को, हियर इज द लेटर। मैंने पता किया है ये लेटर ऑथेंटिक है। अभी शायद मैं आपको पोस्ट कर दूंगा ये लेटर, क्योंकि शायद इस वक्त आप इसको देख नहीं सकते इस लेटर को।
अब ये लेटर क्या कहता है मैं आपको बताता हूँ। इन्होंने लिखा है, ये लेटर किस किस को लिखा है मैं आपको बताऊँ। NIOS ने लिखा है ये लेटर। इन्होंने लिखा है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को, जो हमारे केस में बहुत मजबूत एविडेंस बन के सामने आएगा। NIOS का केस तो हम जीत के ही रहने वाले हैं, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, ठीक है। और ministry of health and family welfare को, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया को सुप्रीम कोर्ट के अलावा, secretary department of school education को, चेयरमैन सीबीएसई को और चेयरमैन NIOS को, इन सब लोगों को उन्होंने ये लेटर लिखा है। और इस लेटर में क्या लिखा है इन्होंने, इसमें इन लेटर में लिखा है, मैं आपको बिल्कुल शॉर्ट में हिंदी में ट्रांसलेट कर देता हूँ, बाद में मैं पूरा लेटर इसको पोस्ट कर दूंगा, कि जो मीटिंग हुई थी मेडिकल, अ, 3 नवंबर के, अ, के लेटर के बाद जो बात आई थी, उसके बाद मीटिंग हुई थी, उसमें ये डिसीजन ले, ले लिया गया था कि भाई, अ, इन लोगों को अलाउ कर दिया जाएगा। उसके बाद पत-, ऐसा क्या हुआ कि ये, ये डिसीजन मिनिस्ट्री ऑफ, अ, हेल्थ में ही अटका हुआ है अभी तक और वहाँ से आगे नहीं बढ़ पाया, ठीक है। और इधर नोटिफिकेशन रिलीज हो गया। ये सारी बातें इसमें लिखी हुई हैं, कोट अनकोट बोलता हूँ। It has been conveyed in the said letter that the decision has been taken on the advice of learned additional solicitor general of India, which has duly been approved in the executive and governing board of the Medical Council of India. Besides that, oversight committee appointed by the Supreme Court of India has also approved the decision. ठीक है। The decision is however pending with the Ministry of Health for approval of the Honorable Health Minister. That is why the decision is pending. Now what was the, what was, what was the decision? मैं इवेंट पे आता हूँ पीछे। The learners of NIOS who have passed out from sen-, passed out from senior secondary school examination of NIOS are treated as ineligible for NEET, है ना? This was done. और इसके बाद this decision was, uh, इसके बाद जो मीटिंग हुई थी उसमें डिसीजन लिया गया था कि they should be rendered eligible. Now after this it is written here, as a consequence of the decision of the Medical Council of India, all these students will become ineligible. Now NIOS again says कि ऐसा क्या हो गया, मैं हिंदी में बता देता हूँ आपको कि ऐसा क्या हो गया उसके बाद। पहले तो इनको अलाउ कर रखा था कि अचानक ये इनएलिजिबल हो गए। और NIOS के लोग ये भी कहते हैं अधिकारी कि हमारे पढ़ाने के तरीके में कहीं कोई कमी नहीं है, ये जो मैटर है, अ, ये बिल्कुल गलत है आरोप कि NIOS के बच्चे कमज़ोर होते हैं या दूसरे बच्चों से, अ, कम्पीट नहीं कर पाएंगे, इसलिए इन्हें रोक दिया जाए, ठीक है। फिर उन्होंने अपने 3 बोर्ड्स के बारे में बताया है। जो 3 बोर्ड्स इन्होंने बताए हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वो 3 बोर्ड्स हैं, आ, बोल के सीबीएसई होता है, आईसीएसई होता है और NIOS होता है। और ज़्यादातर जो इन दोनों बोर्ड्स के अलावा जो बच्चे होते हैं वो NIOS में जाते हैं। Now again in this letter further ठीक है, ये पूरी की पूरी बात इन्होंने यहाँ पे लिखी है और इसी तरह से लिखी है। बाकी मैं लेटर पोस्ट करूँगा तब आप पढ़ लीजिएगा। लेटर हमने आगे भी फॉरवर्ड कर दिया है जहाँ भी कंसर्न अथॉरिटीज़ में है कि यहाँ पे ईगो इश्यूज बन गया है। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने उसे पास नहीं किया, NIOS HRD ministry के अंडर में आता है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में उसमें अटका रखा है। इधर सीबीएसई को नीट का नोटिफिकेशन निकालने का वक्त आ गया, ठीक है, और उसके बाद नोटिफिकेशन निकल गया और यहाँ पे हजारों बच्चे परेशान हैं, डिप्रेशन में हैं। तो इन्होंने फिर फाइनली अपील करी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया और इन पाँचों लोगों से जिनको मैंने बारे में लिखा कि in view of this it is once again requested to reconsider the issue and grant equivalency of NIOS certification for 12th class at par with Central Board of Secondary Education CBSE and CISCE, Council of Indian School Certificate Examination, as has already been conveyed by the Medical Council of India in the letter dated 2012. ठीक है, और इसके बाद इन्होंने अपना डेटा दिया है कि NIOS कितनी कॉम्पिटेंट बॉडी है। तो अल्टीमेटली ये तो लेटर है जो मैं आपको बाद में दिखाऊँगा। मुद्दे की बात पे आते हैं। मुद्दे की बात यह है कि केस तो हम कर रहे हैं क्योंकि NIOS ने खुद ने हमारा साथ देने का फैसला किया है, क्योंकि वो खुद गवर्नमेंट बॉडी है, उन्होंने लेटर लिखा है। लेटर मेरे पास कहाँ से आया वो मैं आपको नहीं बता सकता, हो सकता है लेटर कौन क्लासिफाइड हो, पर पब्लिक डोमेन में बात आनी चाहिए ना, इतना भी क्या ऐसी कोई बात तो है नहीं जो हमने कुछ ऐसा है। तो मैं नहीं समझता कि इसको शेयर करना पब्लिक डोमेन में किसी भी तरह से गलत है। लेटर अननोन सोर्सेज से ही आया हमारे पास, तो और ये letter supreme court of India में भी जा रहा है। तो ये है इशू, मतलब दो कहीं ना कहीं ब्यूरोक्रेसी के टकराव की वजह से ये पता नहीं कितने बच्चे हैं, ये पचास हज़ार बच्चे हैं या एक लाख बच्चे हैं जो NIOS से एग्ज़ाम देते हैं, ये सब फंसे हुए हैं। तो साहब प्लीज़ इन बच्चों के लिए जो भी ये अथॉरिटीज़ अगर इस वीडियो को सुन रही हैं तो देखिए हमारे पास लेटर भी है, हमें पता है ब्यूरोक्रेसी की वजह से, आप प्लीज़ इसको जल्दी से जल्दी इस नोटिफिकेशन को अमेंड कीजिए, वरना फजीहत होगी आपकी सुप्रीम कोर्ट में। जीत तो हम जाएँगे। मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अभी कोर्ट में तो टाइम लग जाएगा, पंद्रह बीस दिन और ये बच्चे टेंशन में रहेंगे, हारेंगे तो हम नहीं है केस, ठीक है। लेकिन आप प्लीज़ आप खुद ही इसको सही कर लीजिए। This is last warning. और आइंदा से स्टूडेंट्स के लिए, पढ़ने वाले स्टूडेंट्स के लिए, अपने ईगो इश्यूज के लिए इनको हैरेस मत कीजिए। हर साल नीट में नाटक हो रहा है आप लोगों का। आप लोगों को आधी बातें पता है, आधी पता नहीं, किसी को भी आप कुछ भी कर देते हैं, कभी बोलते हैं ये हो जाएगा वो हो जाएगा, फिर उसे अमेंड करते रहते हैं। मजाक है क्या? गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं आप लोग, ऐसे नहीं कर सकते आप। आपकी भी हम कंप्लेन करेंगे अगर आप लोग नहीं सुधरेंगे तो। और दूसरी, ये तो मैंने आपसे अगर गुस्से में ही बोल दिया, बट मैं आपसे रिक्वेस्ट भी कर रहा हूँ साहब, NIOS के बच्चे आपको पता है कौन होते हैं, ये बहुत गरीब बच्चे हैं, इनके पास पैसे तक नहीं होते केस लड़ने के। मैं फिर इस बात पे आ रहा हूँ, ये दो दिन से रो रहे हैं यहाँ पे, रोज फोन आ रहे हैं मेरे पास। पता है कौन से बच्चे हैं? ये वो बच्चे हैं जो कहीं काम कर रहे हैं, किसी रेस्टोरेंट में कोई काम कर रहा है, कोई किसी छोटी मोटी जगह पे क्लर्क की नौकरी कर रहा है, तेईस चौबीस साल का हो गया है। इनफैक्ट मैं कोट नहीं करूंगा, कल एक बच्चे का फोन आया, बहुत रो रहा था, वो चाइल्ड इज एन ऑर्फन, ठीक है, वो अपनी मेहनत से ऑर्फनेज से पढ़ के ट्वेल्थ करा उसने, ठीक है, थोड़ा लेट हो गया, आपकी तरह अठारह उन्नीस साल में बाकी बच्चों की तरह नहीं किया, और अब वो चाहता है कि वो डॉक्टर बने। उसके लिए उसने साल भर तैयारी करी किसी न किसी तरह से कहीं ना कहीं काम करते हुए, उसको भी हम पिटिशनर बना रहे हैं। और उसके बाद बड़ी मुश्किल से उसने ओपन स्कूल, क्योंकि उसके पास ना तो इतना पैसा था ना रिसोर्सेज थे, कैसे ना कैसे करके वो चैरिटी पे पल के बड़ा हुआ और अब वो अपना एग्जाम देना चाहता है और आपने एंड मौके पे उस पर भी लगा दिया रोक। I mean this is ridiculous, you should not have done that. आपको अगर कोई रूल बनाना, आप NIOS को खत्म करना चाहते हो, क्या करना चाहते हो तो कर दो, इन बच्चों को कोई और अल्टरनेटिव बोर्ड ऑफर करो, पर तब तक आप ये नहीं कर सकते। So this was the major issue. ये लेटर हम लोग देंगे और इस चीज़ को हम फाइट करेंगे और NIOS के बच्चों को बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। आप पिटिशनर बनते जाइए, कोई पैसे की दिक्कत आएगी, मैं आप बैठा हूँ ना यहाँ पे, हम लोग सब कर लेंगे। और जितना ये केस स्ट्रांग होता जा रहा है उतने हमारे जीतने की प्रोबेबिलिटी बनती जा रही है। बस पिटिशनरों की संख्या बढ़ती जाएगी, हम केस जरूर जीतेंगे, ठीक है। दूसरी बात, ये टेन प्लस टू गैप के लिए बहुत बच्चे परेशान हो रहे हैं, ठीक है। टेन प्लस टू के गैप के बीच में मैंने अभी जो इससे पहले पोस्ट की उसमें सारी बातें लिख दी हैं, आप उसे पढ़ लीजिएगा। टेन प्लस टू में प्रॉब्लम यह है कि अभी तो उन्होंने फॉर्म तो लेना शुरू कर दिया है और फॉर्म लेना कोई इशू नहीं है, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा, आपको एडमिट कार्ड भी आ जाएगा, आप जाके ऑनलाइन एग्जाम भी, सॉरी ऑफलाइन एग्जाम भी दे दोगे, हो सकता है आपका रिजल्ट भी पब्लिश हो जाए और एमसीसी से आपकी ऑल इंडिया रैंक्स भी आ जाए। लेकिन जब आप स्टेट काउंसलिंग के लिए अप्लाई करेंगे, स्टेट काउंसलिंग के लिए, प्लस जब आप इसके लिए आ, या फिर कॉलेज अलॉट हो जाएगा आपको ऑल इंडिया कोटा से, तो जब आप कॉलेज लेने जाएंगे तो वहां पे वो नीट के बुलेटिन का हवाला देते हुए आपको रोक सकते हैं। <clears throat> वो कह सकते हैं कि आपका गैप आ रहा है, according to the NEET bulletin ये गैप नहीं आना चाहिए था, इसलिए कोर्ट में तो केस हमें लड़ना पड़ेगा। तो कोर्ट में केस फाइल करेंगे, केस फाइल करके आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए क्योंकि आप नीट का फॉर्म भर सकते हैं। यही बात एडिशनल बायोलॉजी वाले बच्चों के लिए भी लागू होती है। तीसरे इशू पे आता हूँ, एडिशनल बायोलॉजी के बच्चों वाले के इशू के लिए, कि वो भी अभी फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन बाद में जब वो जब वो जहाँ पे स्क्रूटनी होती है ना डॉक्यूमेंट्स की, आपका कॉलेज भी अलॉट हो जाएगा, लेकिन एडमिशन के टाइम पे रोक दिया जाएगा। इसलिए इन बच्चों को भी हम केस फाइल करा के, ताकि इधर ही अपना पढ़ाई करते रहें, उधर अपना केस चलता रहे, जब तक इनका रिजल्ट आएगा नीट का और ये काउंसलिंग हो जाएगी और ये कॉलेज में एडमिशन जाएंगे, तब तक हम इस केस को जीत चुके होंगे। ये जो केस होगा जो भी है इसमें डिसीजन आ चुका होगा, ठीक है। तो इसलिए हम लोग ये पिटीशन फाइल करवा रहे हैं ताकि बच्चे निश्चिंत होकर पढ़ाई में मन लगा सकें और केस चलता रहेगा, क्योंकि जिनके फॉर्म एक्सेप्ट हो रहे हैं वो भी डरे हुए हैं। सबसे कॉमेडी की बात तो ये कि ऐसी ऐसी अफवाहें फैल रही हैं, जैसे बिहार में एक अफवाह फैल रही है कि अगर आपने बायोलॉजी से भी किया है मेन, लेकिन आपने मैथ्स एडिशनल लिया था और आपके मैथ्स में नंबर ज्यादा आ गए बायोलॉजी से, तो आपका बायोलॉजी जो है वो एडिशनल हो जाएगा। कमाल है, मतलब लोगों का जितने मुंह उतनी बातें, क्या बोलूं अब मैं इस पे। तो निश्चिंत होकर बिंदास होकर फॉर्म भरिए आप लोग। लेकिन जो एडिशनल वाले प्लस टेन प्लस टू वाले हैं, इनको अभी दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन बाद में इनको अटकाया जा सकता है, इनका रिजल्ट रोक सकते हैं, विदहेल्ड कर सकते हैं। अभी तो उन्होंने फॉर्म एक्सेप्ट कर लिया है, नेक्स्ट स्टेप हो सकता है कि हो भी सकता है फॉर्म बाद में रिजेक्ट हो जाए या ना हो, या उसके बाद फिर प्रॉब्लम आए, एग्जाम तो दे दिया जाए, बाद में रिजल्ट विदहेल्ड कर लिया जाए, या बाद में काउंसलिंग के बाद अलॉटमेंट पर रोक लिया जाए। तो ये कुछ इश्यूज थे, मैंने आपको फिर से बताता हूँ। मैंने आप तीन इश्यूज पे बात करी, आप वीडियो रिवाइंड करेंगे आपको मिल जाएगा। फर्स्टली NIOS इशू पे मैंने बात करी, ठीक है। दूसरा इश्यू हमने जो उठाया था वो था टेन प्लस टू गैप वाला, जिस पे मैंने आपको बताया कि क्यों पिटिशनर बनना जरूरी है। हालांकि अभी तो हम फॉर्म भर रहे हैं और ऐसा घबराने की भी जरूरत नहीं है, आप लोग एग्जाम की तैयारी कीजिए बस, जब और कोई घबराने की बात नहीं है। और तीसरी बात, एडिशनल बायोलॉजी में भी यही इश्यू आ रहा है, ठीक है। तो एडिशनल जिनके पास बायोलॉजी है और जिनका जिन्होंने अगले साल ही दिया है उनका तो खैर केस लड़ ही रहे हैं हम लोग, जिन्होंने सिर्फ एडिशनल बायो से ही सिर्फ ट्वेल्थ पास करी है, पर बाकी भी लोग परेशान हैं। तो ये कुछ इश्यूज थे। आई थिंक एक शॉर्ट एंड स्वीट में ऑनलाइन आया। अब इसमें जो भी आपकी क्वेरीज होंगी आप इससे पिछली वाली पोस्ट पे, अ, कमेंट कर दें। अगर इसमें कमेंट्स में आपको प्रॉब्लम होती है तो वहाँ पे हम लोग सब उसको सॉर्ट आउट कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए पढ़ते रहिए, संडे है, अच्छे से आप लोग पढ़ाई करते रहें। और कोई बात आएगी तो मैं आपके सामने ज़रूर आऊँगा। वीडियो को शेयर करना मत भूलिए।